आप सबको तो पता ही है दोस्तों कि इंडिया दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट ऑटोमोटिव मार्केट है और इसमें कोई शक नहीं दोस्तों, ये नंबर बढ़ता ही जाएगा। और ये थर्ड नंबर पे इसलिए भी आया है दोस्तों क्योंकि जो हमारे फर्स्ट टाइम कार बायर्स हैं मिडिल क्लास वाले, उनका पहले बजट रहता था ऑन रोड का पाँच से छः लाख रुपए ऑन रोड पर आजकल उनका भाई जो बजट है वो भी भाई बढ़ गया है। जैसे हमारा ऑटोमोटिव मार्केट बढ़ा है, अब उनका बजट ऑन रोड के हिसाब से भाई हो चुका है seven to eight lakh rupees on road. और दोस्तों हमें बात करनी ही पड़ेगी top five cars under seven to eight lakh rupees on road budget में। तो आओ दोस्तों बात कर लेते हैं आज। फिफ्थ पोजीशन पे है इस लिस्ट की इकलौती कॉम्पैक्ट एसयूवी निसान की मैग्नाइट, और इस बजट में आपको इसका सेकंड बेस वेरिएंट एक्सेल मिल जाएगा जो कि करीब आपको 8.5 लाख रुपीस ऑन रोड आपको भाई मिल सकता है, थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है स्टेट में। इसका जो प्लस पॉइंट है, इसमें आपको सबसे ज़्यादा बड़ा साइज, मतलब कि सबसे ज़्यादा बड़ी गाड़ी आपको यह निसान की मैग्नाइट ही मिलने वाली है अगर आप इस लिस्ट की गाड़ियों के बारे में कंपेयर करो। इसके अलावा इसमें इंटीरियर स्पेस भी अच्छा खासा मिल जाता है और बूट स्पेस आपको 336 लीटर मिल जाता है। सेफ्टी के मामले में इसको दो airbags, A B S, E B D, ISOFIX child seat mount तो मिल ही जाते हैं। इसके अलावा आपको इसमें रेयर सीट में भी आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट भाई मिल जाते हैं जो कि बेस मॉडल में नहीं मिलते, सेकंड बेस में नहीं मिलती बाकी गाड़ियों में। और अगर ग्लोबल एनकैप के सेफ्टी रेटिंग के बारे में बात करें जो इसके ओल्ड प्रोटोकॉल में, तो भाई इसने फोर स्टार अच्छे खासे स्कोर कर लिए थे। और न्यू प्रोटोकॉल में अभी इसका टेस्ट हुआ नहीं है, पर जैसे होंडा अमेज बेचारी का टू स्टार आया था तो शायद इसका भी टू स्टार है, पर मेरे ख्याल से निसान वाले बड़े प्यार से इसको अच्छा खासा अपडेट देके न्यू प्रोटोकॉल के हिसाब से सेफ्टी फीचर्स ऐड करके आराम से भाई फोर से फाइव स्टार लेके आ ही जाएगी। और इसमें आपको वैसे दो इंजन मिलते हैं, एक लीटर टर्बो और एक मिलता है एक लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड। टर्बो वाला बजट के बाहर है तो ये आपको सिर्फ यही मिलेगा नेचुरली एस्पिरेटेड एक लीटर वाला, जो कि पावर बनाता है सेवेंटी टू पी एस की और टॉर्क देता है 96 न्यूटन मीटर का टॉर्क। इसमें जो ए आर ए आई की जो माइलेज है वो है 19.35 किलोमीटर पर लीटर की। और अगर इसका कोई अगर डाउन साइड कहोगे तो मेरे को भाई इसका सिर्फ इंजन ही लगता है इसका डाउन साइड। टर्बो वाला अच्छा इंजन है पर वो आठ लाख के पार चल जाता है, इसलिए उसकी बात नहीं करेंगे। जो नेचुरली एस्पिरेटेड है वो आपको नॉर्मल कामों के लिए एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जाना भाई अच्छा खासा कर लेगा, लेकिन आप पहाड़ों वगैरह में अगर लेके जाओगे तो आपको थोड़ी भाई अगर पूरा पूरा लोड भरा तो आपको थोड़ी बहुत भाई कमी फील होने वाली है पावर की। पर मेरे ख्याल से इतनी बड़ी गाड़ी मिल रही है तो इतना तो भाई बंदा एडजस्ट कर ही लेता है। बाकी सारे जो ज़रूरी फीचर है वो तो आपको मिल ही जाते हैं, जैसे आपका एसी हीटर, आपका ऑल फोर पावर विंडो, आपके फोल्डेबल, आपके O R V M, electrically adjustable O R V M, आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, आपको चारों चारों स्पीकर विद ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वगैरह मिल जाती है। हाँ, स्क्रीन वगैरह कुछ नहीं मिलती। Rear packing, rear parking sensor भी मिल जाते हैं और टायर का साइज़ भी अच्छा खासा मिल जाता है। सोलह इंची का आपको स्टील व्हील मिल जाता है विद व्हील कवर, जो कि भाई काफ़ी ज़्यादा एलोय वाली फील दे देते हैं, मतलब स्टाइलिश व्हील कवर है। मतलब जो ज़रूरी फीचर्स हैं वो सारे आपको निसान मैग्नाइट में मिल जाएंगे। फोर्थ पोजीशन पे हमने रखी है इस लिस्ट की इकलौती सेडान होंडा की अमेज। होंडा की अमेज़ को रखने का भाई सिर्फ एक ही रीज़न है, एक तो वो होंडा की गाड़ी है, मतलब काफ़ी ज़्यादा रिलायबल रहती है, ऊपर से इसका जो आई we take engine है लोग उसको भी बहुत ज़्यादा रिलायबल मांगते हैं। इसमें जो इंजन आपको मिल जाता है 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर नेचुरली एस्पिरेटेड का आई we take engine, जो कि आपको पावर बनाता है नब्बे बी एच पी की और टॉर्क आपको मिल जाता है 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क। हाँ, माइलेज के मामले में बेस्ट नहीं है, पर अच्छी खासी आप इससे भी माइलेज निकाल सकते हो। ए आर ए आई के हिसाब से इसमें 18.6 किलोमीटर पर लीटर की भाई माइलेज क्लेम की जाती है। इसके अलावा सेडान होने की वजह से इसमें आपको अच्छा खासा आपको लेग स्पेस है रेयर सीट में और अच्छा खासा आपको बूट स्पेस मिल जाता है। बूट स्पेस है आपको इसमें 420 लीटर का भाई बूट स्पेस मिल जाता है। और सेडान होने की वजह से इसमें टायर साइज तो भाई छोटा ही है, करीब 14 इंची का टायर। इसके अलावा होंडा में इसको इस लिस्ट में रखने का एक और भी कारण है क्योंकि इसकी सेफ्टी रेटिंग भाई अच्छी खासी है। इसमें आपको A B S, E B D, two airbags, ISOFIX child seat mount तो भाई मिल ही जाते हैं। इसके अलावा जो इसका ओल्ड प्रोटोकॉल में भाई जो टेस्ट हुआ था तब इसमें 4 स्टार मिले थे और न्यू प्रोटोकॉल में ये 2 स्टार लेके आई है। तो मतलब अगर इसका भाई दोबारा अपडेट किया जाए तो भाई बड़े प्यार से भाई ये 4 स्टार लेके आ सकती है, अगर न्यू प्रोटोकॉल के हिसाब से अगर इसके सेफ्टी फीचर्स भाई अपडेट कर दिया जाए। और इस वेरिएंट में आपको सिर्फ होंडा में इसका बेस वेरिएंट ही मिल सकता है ई, जिसका प्राइस है eight lakh thirteen thousand on road. और इसमें फीचर्स आपको चारों चारों पावर विंडो भाई मिल जाएंगे, लेकिन आपको स्पीकर वगैरह नहीं मिल पाएंगे। थर्ड पोजीशन पे रखी है हमने दो गाड़ियाँ, एक टाटा की प्रीमियम हैचबैक अल्ट्रोस। और अल्ट्रोस रखने का भाई एक मुख्य कारण है सनरूफ। अगर किसी मिडिल क्लास हमारे जैसे लोगों को सनरूफ का भाई मज़ा लेना है तो टाटा अल्ट्रोस में बजट में आपको मिल जाता है, जो आपको आपको मिलेगा एक्स एम एस वेरिएंट, आपको मिल जाएगा eight point three eight lakh rupees on road budget में आपको मिल जाएगा विद सनरूफ। हाँ, सनरूफ तो भाई रहने वाला है। इसके अलावा इसमें इंजन आता है 1.2 लीटर का 3 cylinder natural aspirated petrol engine, जो कि पावर बनाता है एटी एट बी एच पी की और टॉर्क देता है 115 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और ए आर ए आई की जो क्लेम्ड माइलेज है वो है 19.33 किलोमीटर पर लीटर की। और इसमें जो टायर साइज़ है वो भी आपको 16 इंची के भाई आपको मिल जाएंगे। बूट स्पेस भी अच्छा खासा है 345 लीटर का। इसमें ग्राउंड क्लियरेंस वैसे 165 एम एम मतलब कि प्रीमियम हैचबैक के हिसाब से सही है, मतलब नीचे वगैरह नहीं लगने वाली, मोस्टली नहीं लगेगी। इसके अलावा अगर इसमें जो सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो है भाई इसका सेफ्टी। और भाई इसमें 2 air bags है, A B S, E B D, seat belt reminder, आपको आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट तो भाई मिलने ही वाले हैं। इसके अलावा इसमें ओल्ड प्रोटोकॉल ने इसमें 5 स्टार भाई स्कोर कर रखे हैं और न्यू प्रोटोकॉल में भाई बड़े प्यार से मेरे ख्याल से भाई करे। और अगर इसका हम डाउन साइड के बारे में बात करें तो इसका डाउन साइड है सबसे ज़्यादा वो है इसका इंजन।
जाएगी।
जी हाँ दोस्तों, इंजन वैसे हार्ट होता है गाड़ी का, वही डाउन साइड है। पर इसमें डाउन साइड ये है दोस्तों कि इसमें जो आपका फिगर है वो ऑन जो ऑन पेपर है वो तो काफ़ी अच्छा है, पर आपको रियल लाइफ में काफ़ी कम मतलब कि कॉम्पिटिटर के हिसाब से भाई काफ़ी कम फील होने वाला है, मतलब कि थोड़ा कम लेस पंची इंजन आपको ये महसूस होएगा। इसके अलावा इसमें जो रिफाइनमेंट है वो भी आपको कॉम्पिटिटर के हिसाब से भाई कम मिलने वाली है। हाँ, मैग्नेट से थोड़ी अच्छी ही मिलेगी। बाकी इस वेरिएंट में जो फीचर्स हैं आपको एक तो सनरूफ तो मिलने मिलने वाली है, आपके चारों के चारों पावर विंडो, आपके चारों के चारों स्पीकर आपको मिलने वाले हैं जो कि भाई हरमन की तरफ से होंगे।
इसके अलावा आपको जो ओ आर वी एम है वो भी आपको इलेक्ट्रिकली और फोल्डेबल दोनों ही दोनों एडजस्टेबल और फोल्डेबल भाई इलेक्ट्रिकली आपको देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ जो दूसरी गाड़ी इसी इसी रैंक में बैठी हुई है भाई Hyundai की एक्सटर। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर का कापा इंजन मिलता है जो कि भाई बहुत ज़्यादा पुराना है, बहुत ज़्यादा रिलायबल है। अगर आपको कोई नो नॉनसेंस गाड़ी चाहिए, आपको माइलेज आपको ठीक ठीक चलेगा, वैसे आपको मारुति जैसा माइलेज नहीं चाहिए पर मारुति से थोड़ा कम भी हो चलेगा, तो अब भाई चुपचाप Hyundai की आप एक्सटर उठा सकते हो। इसमें आपको 82 bhp की पावर मिल जाएगी और 114 न्यूटन मीटर का आपका टॉर्क मिल जाएगा। और इस बजट में आपको इसका second base Exter S variant आपको मिल जाएगा जिसका ऑन रोड प्राइस है 8.49 लाख रुपीज़। और इसमें अच्छे खासे भाई फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं और चारों के चारों पावर विंडो, आपको चारों के चार स्पीकर, आपको रेयर एसी वेंट भी मिल जाता है। पर इसका अगर मैं कुछ डाउन साइड कहूँगा, ना इंजन इसका डाउन साइड है, ना इसके फीचर डाउन साइड, ना इसकी रिलायबिलिटी डाउन साइड है। जो डाउन साइड मेरे को पर्सनली लगता है वो है इसका लुक, वो भी स्पेसिफिकली कहूँ तो भाई रेयर लुक। मुझे इसका रेयर लुक भाई बिल्कुल पसंद नहीं है। फ्रंट लुक तो भाई काफ़ी मतलब अच्छा दिख जाता है, पर रेयर लुक मुझे पर्सनली पसंद नहीं है। आप बताओ कमेंट में भाई आपको एक्सटर का रेयर लुक भाई कैसा लगता है। और उसके सेफ्टी रेटिंग के बारे में बात करें तो वैसे two airbags, A B S, E B D, I child seat mount तो भाई ये फीचर्स वगैरह हैं, पर इसकी जो सिबलिंग है ग्रैंड आई टेन है उसने भाई सिर्फ टू स्टार स्कोर कर रखे हैं ग्लोबल एनकैप में प्रो, पुराने पुराने प्रोटोकॉल में। तो Hyundai Exter शायद कुछ इंप्रूव हो, शायद फाइव स्टार लेके आ जाए, पता नहीं, पर कुछ कंफर्म नहीं है। और सेकंड पोजीशन पे है इंडिया का सबसे ज़्यादा गाड़ियां बेचने वाला ब्रांड मारुति सुजुकी की बलेनो। जी हाँ दोस्तों, बलेनो इस लिस्ट में है क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छी चीज़ें भाई मिल जाते हैं। भाई हमने स्विफ्ट को इस लिस्ट में नहीं रखा क्योंकि बलेनो सिर्फ पंद्रह से बीस हज़ार ज़्यादा दे के आपको एक ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट आपको मिल जाता है, यानी कि बलेनो मिल जाता है स्विफ्ट के ऊपर। इसमें आपको इंजन मिलता है जो इसका सबसे बड़ा टॉकिंग पॉइंट है वो है भाई 1.2 लीटर का four cylinder naturally aspirated petrol engine जो पावर बनाता है 90 bhp की और टॉर्क देता है 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क। ये पावर फिगर सुन के तो आपको लगा होगा यार ये तो टाटा अल्ट्रोस में भी मिलता है, तो ये बेहतर कैसे? बेहतर इसलिए है दोस्तों, एक तो इसका जो इंजन है फोर सिलेंडर है, अब वैसे स्विफ्ट में वैसे थ्री सिलेंडर आता है, पर कहने का मतलब है कि ज़्यादा रिफाइन है। कोई बात नहीं, इसको भी हम माफ़ कर दें, इसको हम इग्नोर कर देंगे, पर इसका जो परफॉर्मेंस है रियल लाइफ में ज़्यादा फील होता है, ज़्यादा अच्छा पंच मिलता है अगर आप टाटा अल्ट्रोस से भाई कंपेयर करो। क्यों? क्योंकि इसका जब वेट है सिर्फ सिर्फ 925 किलोग्राम से लेके 955 किलोग्राम मिल जाता है, यानी कि इसके वेट के हिसाब से आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस और पंच आपको इस गाड़ी में भाई मिल जाता है। इसलिए लोग कहते हैं कि मारुति सुजुकी भाई चलाने में तो काफ़ी कामयाब है। एक तो भाई अच्छा पंच मिल रहा है, ऊपर से ऊपर से भाई अच्छी खासी माइलेज भी मिल रही है। इसमें जो ए आर ए आई जो क्लेम्ड माइलेज करता है वो करता है भाई 22.35 किलोमीटर पर लीटर की, मतलब कि 22 किलोमीटर, साढ़े बाईस किलोमीटर की भाई जो पर लीटर की जो माइलेज है वो भाई क्लेम कर रहा है। मतलब अच्छा खासा भाई मारुति माइलेज तो भाई बन रखा है। इसके अलावा अगर हम जो लिस्ट में बजट के बारे में बात करें तो इसमें आपको सेकंड बेस इसका आपको मिल जाएगा जो कि है डेल्टा, जो आपको 8.4 lakh rupees on road price में आपको मिल जाएगा। थोड़ा 8 लाख से ज़्यादा है, पर ये लेने का रीज़न मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें अच्छे खासे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। जैसे कि आपको कीलेस एंट्री यानी कि पुश बटन स्टार्ट आपको मिल जाएगा, चारों के चारों पावर विंडो मिल जाएंगे एंटी पिंच वाले के साथ, ऑटो डाउन वाला आपको ड्राइवर का विंडो भी मिल जाएगा। इसके अलावा आप इसको सेवन इंच की टच स्क्रीन भी मिल जाएगी जिसमें एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल का कारप्ले तो वही रहेगा रहेगा, साथ में चार स्पीकर भी भाई आपको ऑफर कर दिए जाएंगे। और सेफ्टी के मामले में अगर हम बात करें तो आपको इसमें dual airbags, A B S, E B D, ISOFIX child seat mount तो भाई आपको मिलने वाले हैं। लेकिन क्रैश टेस्ट के मामले में भाई मारुति का रिकॉर्ड काफ़ी ख़राब रहा है और इसका ग्लोबल एन कैप पे नहीं पर लैटिन एन कैप में भाई इसको जीरो स्टार मिलते हैं। वैसे लैटिन एन कैप ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। वैसे आपको बलेनो और इसके तीसरे नंबर की जो गाड़ी थी एक्सटर और अल्ट्रोस में आपको सीएनजी ऑप्शंस तीनों ही तीनों में मिल जाते हैं, लेकिन जो इनके वेरिएंट है वो 8 लाख मतलब ऑन रोड बजट के हिसाब से भाई काफ़ी ज़्यादा पार चल जाते हैं सीएनजी वेरिएंट के बारे में बात करूं। लेकिन पहले नंबर पे जो गाड़ी है उसमें आपको सीएनजी ऑप्शन भी मिल जाता है पेट्रोल के साथ साथ। तो दोस्तों बात करते हैं आज पहले नंबर गाड़ी पे आ जाओ। और पहले नंबर पे गाड़ी है टाटा मोटर्स की माइक्रो एसयूवी पंच, और इसका जो वेरिएंट आपको मिलता है बजट में वो है भाई एडवेंचर रिदम वेरिएंट, जिसका प्राइस है ऑन रोड वो है भाई 8.25 lakh rupees. Of course on road के बारे में बात कर रहा हूँ। अगर आपको सीएनजी चाहिए, मैंने आपको तो कहा था ना सीएनजी के बारे में, अगर आपको सीएनजी चाहिए तो आपको वो टाटा पंच के साथ आपको मिल जाएगा बजट में, जो आपको मिलेगा इसका प्योर सीएनजी, जिसका ऑन रोड प्राइस रहेगा 8.13 लाख रुपीज़ ऑन रोड के बारे में भाई बात करता हूँ। और आप सब लोगों ने भाई पहले बहुत सारे लोगों ने भाई गेस कर लिया होगा कि भाई इसने जितनी मर्जी लिस्ट बनाई हो इसने पहले नंबर पे भाई टाटा पंच को ही रखा होगा। और भाई इसको टाटा पंच को पहले नंबर पे रखने का भाई कारण भी है, मैं आपको कारण बताता हूँ। एक तो भाई एक आपकी सेफ्टी जो कि टाटा मोटर्स की पहचान है, आपको dual airbags, ABS, EBD, ISOFIX child seat mount, seat belt reminder वगैरह तो भाई मिल ही जाते हैं। इसके अलावा ग्लोबल एनकैप में ओल्ड प्रोटोकॉल में ये फाइव स्टार भी भाई लेके आ चुकी है और चाइल्ड प्रोटेक्शन में भाई फोर स्टार लेके आ चुकी है। और भाई ये न्यू प्रोटोकॉल में भाई फाइव स्टार बड़े प्यार से ले ले आएगी, क्योंकि इनकी जो पंच ईवी है उसका भाई क्रैश टेस्ट हो चुका है, वो बेचारी पहले ही फाइव स्टार लेके आ चुकी है। तो भाई ये तो भाई आइस वाली ये तो भाई लेके आ ही जाएगी बड़े प्यार से। और ऊपर से जहाँ पर टाटा का जो डाउन साइड है वो है भाई इंजन, वो भी इसमें आपको सेम टू सेम वैसे अल्ट्रोस वाला मिलता है, 1.2 लीटर का three cylinder naturally aspirated Revotron petrol engine, जो कि पावर निकालता है 88 bhp की और टॉर्क देता है 150 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और इसमें जो माइलेज है थोड़ी ज़्यादा क्लेम की जाती है 20.09 किलोमीटर पर लीटर की।
लेकिन सेम इंजन होने के बावजूद ये अल्ट्रोस के मुकाबले आपको टाटा पंच में बेहतर परफॉर्म करता हुआ भाई आपको टाटा पंच में आपको मिल जाएगा, क्योंकि टाटा पंच में इसकी ट्यूनिंग थोड़ी अच्छी खासी मतलब बेहतर बेटर कर रखी है। इस हिसाब से भाई अगर इसको टाटा अल्ट्रो से बेटर इंजन कहा जाए तो इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि इसका थोड़ा सा साइज़ भी थोड़ा कम है अल्ट्रो से, इसलिए थोड़ा ज़्यादा अच्छा फील होता है इंजन। इसके अलावा इसमें जो ये वाला वेरिएंट है इसमें थोड़े अच्छे खासे फीचर भी आपको मिल जाते हैं, जैसे आपके 90 डिग्री ओपनिंग डोर जो कि अच्छे खासे भाई एंट्री करने में भाई हेल्प करते हैं। ऊपर से सात इंच की टच स्क्रीन जो कि आपको एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ आती आती है। आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल, आपको चारों की जगह स्पीकर वही हरमन के मतलब हरमन कंपनी के मतलब अच्छे खासे स्पीकर आपको चेंज नहीं करवाने पड़ेंगे। और थोड़े प्रैक्टिकल फीचर अच्छे खासे आपको मिल जाते हैं, जैसे आपके पंद्रह इंच के मतलब चौड़े 185 बाई सेवेंटी मतलब मोटे प्रोफाइल वाले आपको टायर मिल जाएंगे, जो कि आपको ज़्यादा कंफर्ट प्रदान करेंगे आपके राइड क्वालिटी के हिसाब से। इसके अलावा इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस आपको 187 मिल जाती है, जो कि इंडियन जो लोकल रोड्स हैं उनके इसमें थोड़े खड्डे ज़्यादा होते हैं, उसके हिसाब से काफ़ी अच्छा मतलब आपको ग्राउंड क्लियरेंस दे रखा है। ऊपर से बूट स्पेस आपको 366 लीटर टिल रूफ, यानी कि रूफ तक आपको 366 लीटर की बूट स्पेस। अगर पार्सल ट्रे तक अगर आप कहोगे तो आपको 318 लीटर की भाई बूट स्पेस मिल जाती है। इसलिए तो ये टाटा की पंच ना सिर्फ टॉप सेलिंग एसयूवी बल्कि टॉप सेलिंग कार भाई बन रखी है पिछले 6-7 महीनों में, अगर आप बारे में भाई बात कर लो तो। और गाड़ी खरीदने से पहले, टाटा की गाड़ी खरीदने से पहले इसके सर्विस काफ़ी बदनाम है, तो अगर आप ये कर लें कि अगर आप अपने आसपास का जो टाटा का सर्विस सेंटर है नियरेस्ट है उसके बारे में भी पता कर ले कि वहाँ पर वो सर्विस कैसे प्रदान करते हैं और वहाँ पर बोलने चालने का ढंग कैसा है, तो आपके लिए थोड़ा अच्छा रहेगा, आपको समझ आएगा कि आपको टाटा की गाड़ी लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए। वैसे प्रोडक्ट तो भाई काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा इसमें जो अगले जो फेसलिफ्ट है जो कि आपको टाटा पंच एवी में आपको देखने को मिल गया था, इसका जो फ्रंट एलईडी है वो चेंज हो जाएगी। इसके अलावा जो इंटीरियर है वो उसमें थोड़ा अच्छे अपग्रेड आपको, जैसे बड़ी स्क्रीन, आपको अच्छा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, आपको न्यू स्टीयरिंग व्हील और आपको लिटिल लिटिल थोड़ा सा चेंज है, आपको सेंटर कंसोल आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप उसका वेट करना चाहते हो तो भाई कर लो, अगले चार से पाँच महीने में भाई उसका मतलब टाटा आइस वाले वर्जन का फेसलिफ्ट का भाई लॉन्च होने का भाई चांस है कि चार पाँच महीने में भाई हो सकती है। अगर आपको भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नहीं आए तो justROCK को भाई सब्सक्राइब कर दो। So be happy, be safe, bye.